kitchentips लेके आई हूँ। नंबर एक, अरबी की चिकनाहट को दूर करने के लिए अरबी के छिलके को उतार कर इसे नमक वाले पानी में डुबो कर रखें। इसके बाद अरबी को नमक वाले पानी से निकाल कर दें और अरबी को सूखे कपड़े से साफ करें, जिससे इसकी लेस ख़त्म हो जाएगी। नंबर दो, करेले की कड़वाहट को दूर करने के लिए इसके छिलके को उतार कर नमक वाले पानी में कुछ समय के लिए डालकर रखें तो इसकी जो कड़वाहट होती है वो दूर हो जाएगी और सब्जी अच्छी टेस्टी बनेगी। नंबर तीन, चाय को यदि ज़्यादा सुगंधित बनाने चाहते हो तो इसमें उबलते हुए पानी में संतरे के सूखे छिलके और छोटी इलायची के छिलके और तुलसी के पत्तियाँ डाल दें। थोड़ा सा इसमें अदरक भी डाल दें, इससे हमारी चाय में बहुत ही अच्छी सुगंध आती है। नंबर चार, kitchen के फ्लोर पर यदि कोई चिपचिपी चीज़ गिर गई हो तो उस पर ब्लीचिंग डाल दें, फिर ब्रश से रगड़ दें, फ्लोर साफ हो जाएगा। नंबर पाँच, बारिश के मौसम में नमक को पानी नमक को पानी से होने वाले बचने के लिए उसमें एक मुट्ठी चावल रख दीजिए। नंबर छः, ग्रेवी को ज़्यादा मतलब रंगत लाने के लिए इसमें चुकंदर डाल दें कस करके। और नंबर सात, सूखे हुए मकई को एक दिन धूप में रखें, इसमें पॉपकॉर्न अच्छे बनेंगे। नंबर आठ है, बारिश के मौसम में नमक को पानी होने से बचने के लिए उसमें एक मुट्ठी चावल रख दीजिए। नंबर नौ, हलवे में सूखी चीनी डालने की जगह चाशनी बनाकर डालें। नंबर दस, टमाटर सूप को गाढ़ा व स्वादिष्ट बनाने के लिए उसमें थोड़ा सा ब्रेड चूरा डालकर मिक्सी में चलाएं तो स्वादिष्ट होगा और गाढ़ा भी होगा। नंबर ग्यारह, सब्जी में खटाई सब्जी पक जाने के बाद ही मिलाएं। नंबर बारह, दूध को उबलते समय दूध के बर्तन पर एक लकड़ी का बड़ा सा चम्मच रख दें, दूध दूध बाहर नहीं गिरेगा। नंबर तेरह, क्रिस्टल क्लीन बर्फ जमाने के लिए पानी उबालने के बाद उसमें बर्फ़ जमाएं। नंबर चौदह, बेसन के घोल में जरा सी उड़द के दाल का पेस्ट डाल दें, पकौड़े टेस्टी होंगे। नंबर पंद्रह, दूध को उबलने के समय दूध के बर्तन पर एक लकड़ी का बड़ा सा चम्मच डाल दें तो दूध बाहर नहीं निकलेगा।
नंबर सोलह, बरसात के दिनों में मसालों में ख़राब होने से बचने के लिए उनमें कांच के जार में रख दें। नंबर सत्रह, मसालों में थोड़ा सा नमक मिला दें, इससे मसालों में जाले नहीं लगेंगे। नंबर अठारह, चावल और आटे को बरसात में पड़ने वाले कीड़ों के बचाने के लिए उसमें पा नीम की पत्ती सहित नीम की डंठल को डाल दें, उससे कीड़े नहीं लगेंगे। नंबर उन्नीस, प्याज काटने के समय अक्सर इसकी गंध हमारे हाथों में रह जाती है। इससे छुटकारा पाने के लिए हाथों में थोड़ा सा बेकिंग सोडा लगा दें और उसे रगड़ दें तो जो हमारे हाथों में प्याज की गंध रहती है वो निकल जाएगी। नंबर बीस है, सलाद काटते समय हमारी सब्जियाँ हमेशा तिरछी काटें, इससे इनका जो जूस होता है वो बरकरार रहता है। नंबर ग्यारह, दाल को जल्दी पकाने और टेस्टी बनाने के लिए उसमें ज़रा सी हल्दी पाउडर और कुछ बूंदें तेल की डाल दें, दाल टेस्टी हो जाएगी। नंबर बाईस है, टमाटर से छिलका उतारने के लिए टमाटर पर एक क्रॉस बनाएँ, फिर इसे उबाल दें, छिलका आसानी से उतर जाएगा। नंबर तेईस, समय समोसे का आटा गूंथते समय इसमें थोड़ा सा चावल का आटा मिला दें तो इसमें समोसा कुरकुरे बनते हैं। नंबर चौबीस है, आलू की टिक्की के मसाले में एक कच्चे केले को उबाल कर उसमें मिलाएँ तो टिक्की टेस्टी बनेगी। नंबर पच्चीस, अगर आप बेकिंग करने जा रहे हैं तो ओवन को कुछ देर पहले ही गर्म कर दें, इससे बेकिंग अच्छा होगा। नंबर छब्बीस है, छेना फाड़ने के बाद उसके पानी को जो उपयोग है उसका परांठे बनाने में जो आटा वो गूंथते हैं उसमें लाएँ तो इससे परांठे ज़्यादा टेस्टी और मुलायम भी बनेंगे। नंबर सत्ताईस, गै गैस का फ्लोर पड़े आटे को साफ़ करने के लिए क्लींजिंग इसको का प्रयोग करें, गीले कपड़े का नहीं। गीले कपड़े से जो आटा होता है वो चिपक जाता है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद आपका।